दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे 1975 की एक्शन थ्रिलर धर्मात्मा से जुड़ी बहुत सारी अनकही और अनसुनी बातों के बारे में। तो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को पूरा देखते रहिए।
क्या खूब लगती हो, बड़ी सुंदर दिखती हो। रेशमा, तेरे चेहरे में वो जादू है, डोर खींचा जाता हूँ, जाना होता है और कहीं तेरी ओर चला आता हूँ।
धर्मात्मा फिल्म को रिलीज़ किया गया था आज से लगभग 45 साल पहले 25 जुलाई 1975 के दिन। फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था firoz Khan ने और फिल्म की स्टोरी, स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स लिखे थे कौशल भारती ने। फिल्म के लीड और सपोर्टिंग रोल्स में नजर आए थे firoz Khan, hema malini, rekha, premnath, नाजिर हुसैन, इम्तियाज़ खान, फरीदा जलाल, रंजीत, Danny डेंगजोपा, सुधीर, दारा सिंह, मदनपुरी, इफ्तिकार और एक्ट्रेस हेलन फिल्म के क्लाइमैक्स में एक डांस सीक्वेंस में नजर आई थी। बात करें अगर फिल्म के म्यूजिक की तो फिल्म का म्यूजिक दिया था उस टाइम के बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर माने जाने वाले म्यूजिक डायरेक्टर की जोड़ी कल्याण जी आनंद जी ने। फिल्म का म्यूजिक सुपरहिट रहा था और वैसे तो फिल्म के सभी गाने सुपरहिट थे, पर सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर हुए वो गाने थे तेरे चेहरे में वो जादू है और क्या खूब लगती हो, बड़ी सुंदर दिखती हो। दो घंटे उनतालीस मिनट की कुल लंबाई वाली इस फिल्म में सत्रह मिनट तैंतालीस सेकंड की लेंथ के चार गाने रखे गए थे, जिनके बोल थे क्या खूब लगती हो, बड़ी सुंदर दिखती हो, तेरे चेहरे में वो जादू है, मेरी गलियों से लोगों की यारी और तुमने किसी से कभी प्यार किया है। इन सभी गानों के लिरिक्स लिखे थे इंदिवर ने और इसके अलावा फिल्म के म्यूज़िक में अफगानी म्यूज़िक और वेस्टर्न म्यूज़िक का फ्यूज़न था। दोस्तों, बात करें अगर धर्मात्मा फिल्म के बजट और box office कलेक्शंस के बारे में और हिट या फ्लॉप के बारे में, तो फिल्म का बजट पहले रखा गया था लगभग लगभग एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए का, पर शूटिंग के टाइम ये फिल्म काफ़ी ओवर बजट हो गई थी और ये एक करोड़ पच्चीस लाख के बजाय एक करोड़ अस्सी लाख में बन पाई थी। बजट के इतने ज़्यादा बढ़ जाने के कारण उस समय firoz Khan ने सात और फिल्में साइन कर ली थी, ताकि अगर धर्मात्मा फ्लॉप भी हो जाए तो firoz Khan उन सात फिल्मों के जरिए अपने नुकसान को कवर कर सके, पर ऐसा हुआ नहीं। एक करोड़ अस्सी लाख के बजट में बनी धर्मात्मा ने सिर्फ इंडिया में ही दो करोड़ पचास लाख के लगभग कारोबार किया था और फिल्म की वर्ल्ड वाइड की कमाई थी लगभग पाँच करोड़ की। धर्मात्मा फिल्म को अलग अलग वेबसाइट्स पर साल 1975 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म्स की लिस्ट में अलग अलग रैंक दी गई है। किसी वेबसाइट पर इसे दूसरे नंबर पर लाकर रखा है तो किसी वेबसाइट पर इसे बिल्कुल सोलहवें नंबर पर दिखा दिया गया है। पर मेरे हिसाब से धर्मात्मा साल 1975 की कमाई के मामले में छठी सबसे बड़ी फिल्म थी और इससे एक पायदान ऊपर थी उस साल की आई धर्मेंद्र की एक सुपरहिट फिल्म प्रतिज्ञा। प्रतिज्ञा से जुड़े unknown facts की वीडियो हमारे चैनल पर पहले ही आ चुकी है, जिसका लिंक ऊपर आई बटन और नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो आप वहां से उस वीडियो को भी ज़रूर देखें। तो दोस्तों, अब जान लेते हैं फिल्म से जुड़ी कुछ अनसुनी बातों के बारे में। तथ्य संख्या एक, दोस्तों धर्मात्मा फिल्म को फिल्म के राइटर कौशल भारती ने उन्नीस सौ बहत्तर में आई एक hit American film the Godfather से इंस्पायर्ड होकर लिखा था। साथ ही साथ फिल्म का धर्मात्मा वाला कैरेक्टर जो कि एक्टर premnath ने किया था, वो उस समय के मशहूर मटका किंग रतन खत्री से इंस्पायर्ड था और रतन खत्री के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारियाँ इकट्ठा करने के लिए firoz Khan ने उस समय बहुत सारा टाइम रतन खत्री के साथ बिताया था। इसके बाद रतन खत्री ने भी 1976 में आई ऋषि कपूर, परवीन बाबी स्टारर फिल्म रंगीला रतन को प्रोड्यूस किया था। 1972 में जब फिल्म द गॉडफादर रिलीज हुई थी तब firoz Khan उन चुनिंदा लोगों में से थे जिन्हें फिल्म देखने के लिए बुलाया गया था और द गॉडफादर को इंडिया में सिर्फ एक ही फिल्म फेस्टिवल में रिलीज किया गया था, इसलिए इसे बहुत ही कम लोगों ने देखा था। और इसी बात का फायदा firoz Khan ने उठाया और द गॉडफादर से इंस्पायर्ड होकर धर्मात्मा फिल्म बनाई। तथ्य संख्या दो, firoz Khan ने अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत तो साल उन्नीस सौ सत्तावन में ही कर ली थी, लेकिन उन्नीस सौ बहत्तर में आई फिल्म अपराध में उन्होंने एक्टिंग भी की और फिल्म के डायरेक्शन का काम भी संभाला। अपराध फिल्म सफल रही, जिसे प्रोड्यूस भी firoz Khan ने ही किया था। अपराध के बाद एज ए डायरेक्टर और प्रोड्यूसर धर्मात्मा ही firoz Khan की दूसरी फिल्म थी। धर्मात्मा में लीड कैरेक्टर तो firoz Khan ने ही किया था, पर फिल्म बनने से पहले एक वक्त ऐसा भी था जब firoz Khan चाह रहे थे कि वो धर्मात्मा से सिर्फ एज ए डायरेक्टर और प्रोड्यूसर ही जुड़े और फिल्म का लीड कैरेक्टर करे राजेश खन्ना, जो कि उस समय बहुत बड़े स्टार थे। पर बाद में किन्हीं कारणों की वजह से राजेश खन्ना इस फिल्म का हिस्सा नहीं बन पाए और फिल्म का लीड कैरेक्टर फिर firoz Khan ने ही किया। पर जब धर्मात्मा रिलीज़ हुई तो इंडस्ट्री के कई लोगों में ये चर्चा थी कि अगर फिल्म का रणवीर वाला कैरेक्टर राजेश खन्ना ने किया होता तो फिल्म कमाई के मामले में शोले को भी पीछे छोड़ देती। फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है कि धर्मात्मा फिल्म में कौन बेटर रहते, राजेश खन्ना या फिर firoz Khan? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तथ्य संख्या तीन, 1975 की all time blockbuster film Sholay के ऐतिहासिक किरदार डाकू गब्बर सिंह की भूमिका के लिए डायरेक्टर रमेश सिप्पी की पहली पसंद थे Danny डेंगजोंगपा। पर Danny उन दिनों धर्मात्मा फिल्म की शूटिंग के लिए अफगानिस्तान में थे और फिर डेट्स की कमी की वजह से Danny गब्बर का रोल नहीं कर पाए और फिर इस रोल के लिए अमजद खान को लिया गया। वैसे आपके हिसाब से गब्बर सिंह के रोल के लिए कौन ज़्यादा अच्छे रहते, Danny या फिर अमजद खान? ये भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तथ्य संख्या चार, धर्मात्मा फिल्म का अन्नू का रोल किया था एक्ट्रेस rekha ने, लेकिन अन्नू वाले रोल के लिए firoz Khan की पहली पसंद थी एक्ट्रेस जीनत अमान। पर firoz Khan ने जब जीनत अमान को अन्नू वाले रोल के लिए अप्रोच किया तो जीनत अमान ने यह कहकर मना कर दिया कि वो कोई सपोर्टिंग रोल नहीं करना चाहती। जीनत के इस रवैये से firoz Khan को बहुत बुरा लगा था और उन्होंने एक दिन शराब के नशे में जीनत को फ़ोन पर खूब भला बुरा कहा था। पर बाद में firoz Khan को अपनी इस हरकत का बहुत बुरा लगा और उन्होंने फिर जीनत को अपनी आगामी फिल्म qurbani के फीमेल लीड कैरेक्टर के लिए कास्ट कर लिया। qurbani से जुड़े रोचक तथ्यों की वीडियो भी हमारे चैनल पर पहले ही आ चुकी है, जिसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, तो आप वहां से उस वीडियो को भी ज़रूर देखें।
तथ्य संख्या पाँच, फिल्म में अन्नू का कैरेक्टर करने के लिए जीनत अमान के मना कर देने के बाद एक्ट्रेस rekha को लिया गया, पर rekha ने बाद में यह कहा था कि फिल्म की शूटिंग के समय firoz Khan hema malini पर ज़्यादा ध्यान दे रहे थे और फिल्म की पब्लिसिटी के टाइम भी rekha की एब्सेंस का firoz Khan को कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। इसका जवाब देते हुए firoz Khan ने कहा था कि rekha को अपनी पर्सनल लाइफ की प्रॉब्लम्स की वजह से और अपनी फैमिली को बहुत ज़्यादा मिस करने की वजह से ऐसा लग रहा होगा। इसके अलावा firoz Khan ने यह भी कहा था कि hema malini अपनी बाकी सारी फिल्मों के मुकाबले धर्मात्मा फिल्म में ज़्यादा सुंदर नजर आई हैं। इस बारे में आपकी क्या राय है, ये भी हमें कमेंट में ज़रूर मेंशन करें। तथ्य संख्या छः, firoz Khan को शुरू से ही पोइट्री का बहुत शौक था और धर्मात्मा के लिरिकिस्ट इंदिवर ने एक बार firoz Khan को एक पोइट्री सुनाई थी, जिसकी शुरुआती लाइन थी, तेरे चेहरे में वो जादू है। firoz Khan को ये पोइट्री इतनी पसंद आई कि उन्होंने इंदिवर के साथ मिलकर इसे एक गाने के रूप में सेट कर दिया, जिसे फिर धर्मात्मा फिल्म के लिए यूज़ किया गया था। तथ्य संख्या सात, उन्नीस सौ बहत्तर में आई अपराध फिल्म में firoz Khan ने एक्ट्रेस मुमताज़ के नाक पर किस किया था और धर्मात्मा फिल्म में firoz Khan इससे एक कदम और आगे बढ़कर hema malini के साथ होठों पर किस करने वाला सीन रखना चाह रहे थे और कहते हैं कि हेमा जी को भी इससे कोई ऐतराज़ नहीं था। पर हेमा जी की मां जया चक्रवर्ती धर्मात्मा फिल्म की शूटिंग के समय हर रोज़ फिल्म के सेट पर हेमा जी के साथ आती थी और हेमा जी की मां ने फिर होठों पर किस करने वाले सीन को करने की इजाज़त hema malini जी को नहीं दी थी और इस वजह से ये सीन शूट नहीं हो पाया। firoz Khan ने धर्मात्मा फिल्म का बहुत भव्य प्रीमियर रखा था, जिसमें शशि कपूर, अमिताभ बच्चन, विनोद खन्ना, संजय खान और बहुत बड़े फिल्मी सितारों को इनवाइट किया गया था, पर इसमें hema malini जी की जगह hema malini जी की मां जया चक्रवर्ती आई थी। तथ्य संख्या आठ, जब राज कपूर अपनी फिल्म बॉबी के लिए मैं शायर तो नहीं गाने की रिकॉर्डिंग पूरी कर चुके थे और वो फिल्म की शूटिंग शुरू करने वाले थे, तो शूटिंग शुरू करने से पहले उन्होंने अपनी फिल्म की शुरुआत की खुशी में एक पार्टी रखी थी, जिसमें उन्होंने firoz Khan और शम्मी कपूर को भी इनवाइट किया था, जो कि उस समय अपनी फिल्म इंटरनेशनल क्रुक की शूटिंग पूरी करके कनाडा से लौटे थे। उस समय तक शम्मी कपूर का वजन काफ़ी बढ़ गया था और बिजी शेड्यूल की वजह से उनकी दाढ़ी भी बहुत बड़ी हुई थी और firoz Khan भी तब धर्मात्मा की शूटिंग शुरू करने ही वाले थे। तो firoz Khan के मुंह से शराब के नशे में शम्मी कपूर के लिए यह निकल गया कि आप तो मेरी आने वाली फिल्म में मेरे बाप का रोल करने के लिए बिल्कुल फिट लग रहे हो। और ये सुनते ही शम्मी कपूर गुस्से से तिलमिला उठे और गुस्से में firoz Khan से भला बुरा कहने लगे और तब firoz Khan से भी ना रहा गया और वो भी शम्मी कपूर को भला बुरा कहने लगे और बात यहाँ तक बढ़ गई थी कि दोनों हाथापाई पर उतर आए और फिर राज कपूर ने शम्मी कपूर को रोका और संजय खान ने firoz Khan को जैसे तैसे पकड़कर कार में डाला और हाजी अली ले गए। बाद में शम्मी कपूर और राज कपूर भी हाजी अली पहुँचे और वहाँ पर पार्टी के बिल्कुल उलट शम्मी कपूर और firoz Khan एक दूसरे से गले लगकर बिल्कुल बच्चों की तरह रोने लगे थे।
तथ्य संख्या नौ, premnath धर्मात्मा फिल्म के टाइटल रोल में थे, जो कि काफ़ी खास था। और premnath को धर्मात्मा के लिए साइन करने के बाद firoz Khan ने फिल्म देखी थी बेईमान, और उसमें premnath की परफॉर्मेंस को देखकर firoz Khan को premnath को धर्मात्मा फिल्म के लिए साइन करने के फैसले पर पछतावा होने लगा था, क्योंकि बेईमान फिल्म को देखकर firoz Khan ने यह महसूस किया था कि premnath काफ़ी लाउड हैं और वो बहुत ज़्यादा ओवर एक्टिंग करते हैं। और फिर firoz Khan बिना वक्त गंवाए पहुंच गए premnath के पास और उनसे कहा कि जैसा उन्होंने बेईमान फिल्म के लिए परफॉर्म किया है वैसा धर्मात्मा के लिए बिल्कुल नहीं चलेगा, धर्मात्मा में ओवर एक्टिंग बिल्कुल नहीं चलेगी। और फिर premnath ने भी अपना रोल इतनी संजीदगी से किया कि उसमें कोई ज़रा सी भी कमी नहीं निकाल पाया। तथ्य संख्या दस, धर्मात्मा फिल्म में hema malini के कैरेक्टर रेशमा की फिल्म के इंटरमिशन तक मौत हो जाती है, लेकिन फिल्म के निर्माण के समय फिल्म से जुड़े कई लोगों ने firoz Khan को यह सलाह दी थी कि वो फिल्म में hema malini के कैरेक्टर के मरने वाला सीक्वेंस ना रखे। कईयों ने तो hema malini की जगह rekha के कैरेक्टर अन्नू के मरने वाला सीक्वेंस रखने की सलाह दी थी। फिल्म की यूनिट के साथ साथ कई डिस्ट्रीब्यूटर्स ने भी ये कहा था कि hema malini के कैरेक्टर की मौत वाला सीक्वेंस फिल्म की स्क्रिप्ट से हटाया जाए, पर firoz Khan चाहते थे कि फिल्म में hema malini के कैरेक्टर की अचानक मौत हो जाने से दर्शक चौंक जाएंगे, जो कि फिल्म को सफल बनाने में काफ़ी मददगार साबित होगा। और फिल्म से जुड़े बाकी सभी लोगों के खिलाफ hema malini जी ही अकेली ऐसी थी जो firoz Khan की बात का सपोर्ट कर रही थी। hema malini का firoz Khan से ये कहना था कि उन्हें किसी की भी बातों में आकर फिल्म की स्क्रिप्ट को चेंज नहीं करना चाहिए, उन्हें फिल्म में वही सीक्वेंस रखने चाहिए जिन्हें उन्होंने पहले से प्लान किया हुआ है। और firoz Khan ने फिर उसी हिसाब से फिल्म में सीक्वेंस रखे जैसा कि उन्होंने पहले से प्लान किया था। और फिल्म में hema malini के कैरेक्टर की मौत फिल्म को सफल बनाने में भी काफ़ी मददगार साबित हुई थी। तथ्य संख्या ग्यारह, धर्मात्मा फिल्म में इम्तियाज़ खान काफ़ी अहम किरदार में थे। firoz Khan जब धर्मात्मा के लिए कास्टिंग शुरू करने वाले थे, उससे कुछ ही हफ्तों पहले फिल्म दो गज ज़मीन के नीचे रिलीज़ हुई थी, जो कि हिट रही थी और इसमें इम्तियाज़ खान अहम किरदार में थे। और firoz Khan धर्मात्मा के लिए rekha को पहले ही साइन कर चुके थे। और इम्तियाज़ खान ने कुछ ही समय पहले दिए एक इंटरव्यू में rekha और उनके उस समय के बॉयफ्रेंड किरण कुमार को लेकर कई टिप्पणियां की थी, जिसकी वजह से इम्तियाज़ खान और rekha के बीच काफ़ी क्लैशेस हुए थे। और firoz Khan इम्तियाज़ खान को फिल्म में कास्ट तो करना चाह रहे थे, पर उन्हें डर था कि rekha के साथ एक ही फिल्म में काम करने से rekha और इम्तियाज़ खान के बीच ये झगड़ा कहीं फिर से शुरू ना हो जाए। और जब इस बात का पता इम्तियाज़ खान को चला तो उन्होंने firoz Khan को विश्वास दिलाया कि rekha और उनके बीच जो भी हुआ ये उनका पास्ट है, जिसका धर्मात्मा फिल्म की शूटिंग पर कोई असर नहीं पड़ेगा। तब फिर firoz Khan ने इम्तियाज़ खान को धर्मात्मा के लिए कास्ट किया या साइन किया था।
तथ्य संख्या बारह, धर्मात्मा बॉलीवुड की ऐसी पहली फिल्म थी जिसके कई हिस्सों की शूटिंग अफगानिस्तान में हुई थी और फिल्म की शूटिंग से पहले firoz Khan शूटिंग लोकेशन देखने के लिए अफगानिस्तान गए थे। तब वहां राजा जहीर शाह का शासन था, जो कि firoz Khan के बहुत बड़े फैन थे। जब तक firoz Khan अफगानिस्तान में रहे, उन्हें जहीर शाह के स्पेशल पैलेस में ठहराया गया और बिना किसी रुकावट के बड़ी ही आसानी से शूटिंग की इजाज़त दे दी गई। पर firoz Khan जब फिल्म की सारी यूनिट को लेकर अफगानिस्तान पहुंचे, तब तक वहां तख्ता पलट हो चुका था और जहीर शाह की सरकार गिर चुकी थी। पर फिर भी firoz Khan और उनकी टीम का अफगानिस्तान की तत्कालीन सरकार और वहां की पब्लिक द्वारा ज़ोरदार स्वागत किया गया और ये सब यह दिखाता है कि अफगानिस्तान के लोग बॉलीवुड की फिल्मों से कितना प्यार करते हैं। तथ्य संख्या तेरह, दोस्तों आपको firoz Khan, जीनत अमान और विनोद खन्ना की 1980 में आई फिल्म कुर्बानी का सुपरहिट गाना आप जैसा कोई मेरी ज़िंदगी में आए तो बात बन जाए तो याद ही होगा। ये गाना पहले एक्चुअल में इंदिवर ने धर्मात्मा फिल्म के लिए लिखा था, जिसे फिल्म के क्लाइमैक्स में हेलन या फिर फरियाल पर फिल्माया जाना था। पर फिल्म के म्यूज़िक कंपोज़र ने इसे कंपोज नहीं किया क्योंकि उन्हें लगता था कि ये गाना कोई डिस्को गाना नहीं है और फिल्म की स्क्रिप्ट एक डिस्को सॉन्ग की डिमांड कर रही है। बाद में इस गाने में इंदिवर ने कुछ चेंजेस किए और बिद्दू अयप्पा ने इसे एक डिस्को गाने के रूप में कंपोज किया, जो कि फिल्म कुर्बानी में जीनत अमान के ऊपर फिल्माया गया था। तथ्य संख्या चौदह, firoz Khan और मदनपुरी के बीच धर्मात्मा फिल्म में एक साथ काम करने के बाद कुछ प्रॉब्लम्स आ गई थी, जिसका पता इस बात से चलता है कि उन्नीस सौ में एक इंटरव्यू में जब मदनपुरी से पूछा गया कि क्या वो कभी फिल्म डायरेक्टर बनना चाहेंगे, तो इसका जवाब देते हुए मदनपुरी ने कहा था कि अब बॉलीवुड इंडस्ट्री में firoz Khan जैसे सी ग्रेड एक्टर डायरेक्टर बनकर फिल्में बना रहे हैं, तो मैं डायरेक्टर बनकर क्या करूंगा। तथ्य संख्या पंद्रह, उन्नीस सौ बानवे में आई फिल्म यलगार, जिसमें एक्टिंग के साथ साथ इसका डायरेक्शन और प्रोडक्शन भी firoz Khan ने ही किया था, उसमें एक गाना है तेरी चुन्नी पे सितारे, जिसमें एक्टर विकी अरोरा और मनीषा कोइराला नजर आए थे। गाने में विकी अरोरा ने जो जैकेट पहनी थी वो हूबहू वही जैकेट थी जो firoz Khan ने dhrmatma film ke gane तूने किसी से कभी प्यार किया है में पहनी थी, जबकि यलगार फिल्म के गाने में मनीषा कोइराला द्वारा पहनी गई येलो साड़ी भी तूने कभी किसी से प्यार किया है गाने में rekha द्वारा पहनी गई येलो साड़ी से इंस्पायर्ड थी। तो दोस्तों ये थी 1975 की सुपरहिट फिल्म धर्मात्मा पर हमारी पेशकश। आप firoz Khan की और कौन सी फिल्म के बारे में जानना चाहते हैं ये हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन पर ऑल का ऑप्शन दबा दें ताकि हमारे आगे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।